आप देख रहे हैं SKK News SKK News में आपका स्वागत है मैं राधिका दिन भर की बड़ी खबरों के साथ SKK News पर देखे वैशाली जिला की खबरें वैशाली जिला अंतरगत महुआ प्रखंड के सिंघाडा उत्तरी पंचायत निवासी मोहमद मंजूर अंसारी के दो कुत्र मोहमद सेफ 24 वर्ष तथा मोहमद फैज 21 वर्ष कल शाम घर से कुशहर चौक दूद लाने के क्रम में अग्यात वाहनों के ठोकर से बुरी तरह घायल हो गया वही सेफ मौके पर ही दम तोड़ दिया जबकी फैज आज पटना में इस दुनिया को छोड़ चल बसा इसकी जानकारी मिलते हैं ग्रामीनों द्वारा कुशहर चौक पर सड़क जाम कर टायर जला कर आक्रोश एवं विरोध प्रदर्शित किया गया लॉक डाउन होन से आ रही अग्यात वहन ने ठोकर मारता हुआ चला गया। मौके पर सेफ ने दम तोड़ दिया जबकी फैंज ने आज दुनिया से रुकसत की। मौक की खबर से जहां परिवार के सदस्यों का रो रोकर बुरा हाल है वही आसपास के इलाकों में मातमी सननाटा चाया हुआ ह किसी के जुबान से कोई बात सपश्ट नहीं निकल पाती है। दुर्भाग्या की बात तो यह है कि बड़े भाई सेफ की निकाह इसी पंचायत के कदम चौक में पिछले लॉकडाउन के पूर्व बड़े धून धाम से हुआ था। जिस गुल्हन के हाथ की महंदी भी नहीं सुखी थी और उसकी सुहाग उजड़ गई। चारो तरफ रोधन क्रंदन, शितकार ही चीतकार सुनाई दे रहे। लॉकडाउन होने के कारण सटकों पर गाड़ियों की संख्या तो कम है और जो भी गाड़ी सडक पर चलती है। वह बहुत ही तेज गती से निकलती है जिसस जानों की मौत की सदमे को लोग बरदाश्ट नहीं कर पा रहे हैं। इसकी चर्चा सभी जगे हो रही है। इस महमारी में इस गाउं के लिए कौन सी आफत विप्ता पड़ी है। प्रखंड विकास पदादिकारी मनोज कुमार एवं महुआ थाना अध्यक्ष कृष्न नंद जाने लोगों को समझा बुझा कर जाम को समाप्त कराया। मौके पर प्रखंड विकास पदादिकारी ने कहा कि अभी ततकाल में परिवारिक लाब की राशी की भुगतान की गई है तथा आपदा प्रबंधन की और से मिलने वाले 4-4 लाग की राशी के लिए अनुशंसा की जाएगी जिसका भुगतान जल्द ही हो सकेगा। पैशाली से नसीम रब्बानी के साथ सुधीर मालाकार की रिपोर्ट अब प्तार करने के वाल जा रहे ते दूद आने भी दूसर जोग इसी करण में मववा से जा रही टिकाप मेंस से उनको धक्काल लग गया जिसमें वरे भाई जिन है महमाद सैफ की वहीं घतना सरव्मित हो गई तो महमाद फैज को घंब आदा दिना जहां से महमाद उसका कर दो